स्थारी आई क्यों में आपका स्वागत है आज किस वीडियो के माधियम से हम एसिंग विकाबलरी थूरू रूट वर्ट के प्रैक्टिस से 20 को कावर करेंगे यहां पर हम बहुत ही सिंपल येट इंपोर्टन रूट वर्ड साइड को देखेंगे साइड का अर्थ होता है जब क्वेस्टन होता है एक्सामिनेशन पॉइंट व्यू से भी और यह काफी स्कोरिंग माना जाता है इसलिए इस वीडियो के मात्यम से हम साइड से संबंधित शब्तों को कवर करेंगे आप वीडियो को पॉस करके आज के इंपोर्टन वर्ड जो हैं क्विज ओफ दे दे के फ सबसे पहला हमारा जो है वो है औग्जारसाइड औग्जारसाइड जो है औग्जार का मतलब होता है पत्नी अपनी पत्नी को मारना औग्जारसाइड कहलाता है So, the act of killing your own wife is called Oxorocyte. Oxorocyte is strictly prohibited in many customs. So, यहाँ पर Oxorocyte है, the act of killing your own wife. सेनसाइड, सेनसाइड को हम गेरेंटोसाइड भी कहते हैं. गेरेंटोसाइड या सेनसाइड का अर्थ होता है, the act of killing old men. इसको हम pulling the plug भी कहते हैं. कई बार कोई बुजूर्ग अगर बहुत जादा बिमार हैं, तो आप एक तरह से उनको उनकी इलाज में पैसे नहीं डालते हैं यह सोचके के वो ओल्ड हैं, तो आप एक तरह से सेनसाइड में इंगेज कर रहे हैं या गेरेंटोसाइड में इंगेज कर रहे हैं. The killing of elderly people or abetting the killing of elderly people is called सेनसाइड. सुरॉरसाइड, सुरॉरसाइड का अर्थ होता है अपनी बेहन की मृत्यों का कारण बना, the act of killing one's own sister is called सु सुरॉरसाइड. सुरॉरसाइड has been depicted in a Webster's play, the Duchess of Malfi. रहेजिसाइड का अर्थ होता है, the act of killing a king. उसके लिए हम रहेजिसाइड शब्त का प्रयोग करते हैं. रहेजि का अर्थ होता है, king. पेस्टिसाइड एक एजन्ट होता है, जो पेस्ट जैसे की इंसेक्ट्स या रोड को मार देता है, यह अधिकतर agricultural purposes के लिए प्रयोग किया जाता है, ताकि फसल इंपक्त ना हो इन सारे इंसेक्स पेस्ट रोडन से. पैट्रसाइड का अर्थ होता है, the act of killing your own father. अपने पिता की मृत्यों का कारण बनना, उसके लिए हम पैट्रसाइड शब्त का प्रयोग करते हैं, history has shown how patricide has resulted in people obtaining kingdoms. पैरिसाइड और पैरिसाइड, पैरिसाइड का अर्थ होता है, या तो आप अपने एक पैरेंट को मार रहे हैं, या बहुत एक close relative को मार रहे हैं, उसके लिए हम पैरिसाइड शब्त का प्रयोग करते हैं. So, पैरि means relatives, close relatives or your parents. ओविसाइड, ओविसाइड is an agent जो की eggs को मार देता है, so an insecticide that is effective at killing egg stage of an insect, उसको हम ओविसाइड कहते हैं. New oversights have been used in order to make sure that all the insects are weeded out. Matricide is the act of killing one's own mother, matricart होता है mother, so the act of killing one's own mother is called matricide. Insecticide is an agent, जो की insects को मार देता है. Infanticide is the act of killing an infant, जब आप एक बच्चे को मार देते हैं, उसके लिए हम infanticide शब्त का प्रयोग करते हैं. Homicide is जब आप एक और दूसरे fellow human को मार देते हैं. Homicide was his crime for which he is behind the bars. Herbicide कार्थ होता है, एक ऐसा agent जो की plants, herbs को किल करने के लिए प्रयोग किया जाता है, उसके लिए हम herbicide शब्त का प्रयोग करते हैं. Fratricide is the act of killing one's own brother or sister, that is called fratricide. Fratricide, जब आप अपनी ही भाई या बहन को मार देते हैं, fratricide. Genocide, जब आप एक पूरे cultural, political, samudai को, group को मार देते हैं, is called genocide. The Nazi party was responsible for the holocaust, which is one of the biggest genocides in the 20th century. Germicide, एक agent होता है, जो germs या microorganisms को मार देता है. Germicides are important to have a clean environment. कुछ और तरह के sides हैं, आपका killing of bears is called ursicide, ursicide या exam में पूछा भी जाता है. Bulls के मारने को tauracide कहा जाता है. Mice के मारने को muticide कहा जाता है. Serpent snakes को मारने के लिए serpentecide कहा जाता है. Cows को मारना is vassaside और deer को मारना is cervicide. या आप याद रख सकते हैं, rodents को मारना, rodenticides. Moving on to the quiz for today. हम लोगोंने match the following words को देखा था. आईए एक-एक word को analyze करते हैं. Depravity का अर्थ होता है, किसी तरह की भ्रष्टता या बुराई, अनैतिकता या बुरा आचार. उसके लिए हम depravity शब्द का प्रयोग करते हैं. तो wickedness हो गया, immorality हो गया, जहाँ पर आप बुरे हैं. Turpitude एक important synonym है, wantonness एक important synonym है, decadence एक important synonym है. He led a life of depravity, which was condemned by all. Deranged का अर्थ होता है, एक ऐसा व्यक्ती जो बिलकुल पगला गया है, पागल हो गया है, दिवाना हो गया है, becoming insane or unable to think clearly. He was a deranged attacker. Desecrate का अर्थ होता है, जब आप किसी चीज को भरष्ट कर देते हैं, ना पाक कर देते हैं, अप अवित्र कर देते हैं, उसके लिए हम desecrate शब्द का प्रयोग करते हैं. So for that we are using the word desecrate. Profene कर देना, किसी चीज को damage कर देना, या जब आप उसकी तरफ lack of respect दिखाते हैं, क्योंकि especially वो चीज respected है, उसके लिए desecrate शब्द का प्रयोग होता है. Desperado का अर्थ है, जब आप बहुत ज़ादा निराश हो जाते हैं, जब आप बहुत ज़ादा अपसेट हो जाते हैं, जब आपर आप hope खो बैठते हैं, that is a state of despair. He was under a state of despair after he lost his job. Desperado का अर्थ होता है, एक criminal, एक दुसासी, एक bandit, gangster, renegade या baddie, उसके लिए हम desperado शब्द का प्रयोग करेंगे. That was a gang of desperados. Despise का अर्थ होता है, आप घ्रिना करते हैं किसी चीज से, आप उसे नापसंद करते हैं, आप उसे लोद करते हैं. Two groups despise each other. Despondent का अर्थ होता है, जब आप बहुत ज़्यादा निराश है, मायूस है, हताश है, आशा छोड़ चुकी हैं, unhappy हैं, dejected हैं, miserable हैं, उसके लिए हम despondent शब्द का प्रयोग करते हैं. Despond कार्थ होता है, ताना शाह, एक ऐसा व्यक्ति जो की dictator है, जिसके पास unlimited power है, और एक autocrat, एक tyrant, एक oppressor, एक martinet, martinet भी एक important synonym है. He was an evil despot who was despised by everyone. Destitute कार्थ होता है, गरीब होने की स्थिति, निर्दन होने की स्थिति, जब आप insolvent हैं, indigent हैं, बहुत ही सादा poor हैं. So, यहाँ पर हम लोगों ने root word set 20 में side root word को देखा, आप brackets में 5 comment section में 5 और शब्द लिख सकते हैं, जो side root word से आते हैं, और अगर कोई भी problem है इस वीडियो में, तो आप उसे comment section में लिख सकते हैं.